Hello everyone, welcome back to another video. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chole banane ki recipe. Chole तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन ये जो हम बनाने वाले हैं इसका स्वाद बिल्कुल वही आएगा जो आपने दिल्ली में खाया होगा। तो दिल्ली के chole bhature अगर आपने खाए हैं तो आपको वो टेस्ट ज़रूर इसमें मिलेगा। बहुत ही आसानी से बन जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है सफ़ेद चने और जो हम chole के लिए यूज़ करते हैं, ये लिया है मैंने डेढ़ कप और इसे रात भर अच्छी तरह से भिगा दिया था और ये बहुत अच्छी तरह से फूल गए हैं। अब इसे हम प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। इसके साथ ऐड करेंगे हम ढाई से तीन ग्लास पानी। अब इसमें ऐड करेंगे हम नमक, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। इसमें मैं वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ और ज़रूरत होगी तो हम बाद में इसमें ऐड कर देंगे। अब इसके साथ ऐड करेंगे हम baking soda one fourth teaspoon. इसके साथ ऐड करेंगे चाय पत्ती। तो चाय पत्ती को हमें इस तरह से पोटली बना के डालना है। तो टू टेबलस्पून मैंने चाय पत्ती लिया है और इसे हम अच्छी तरह से पोटली बना लेंगे। इसकी जगह आप टी बैग्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप चाय पत्ती इस तरह से नहीं डालना चाहते हैं तो आप दो टी बैग्स ऐड कर दीजिए। अब इसे हम बंद कर देंगे अच्छी तरह से और हाई फ्लेम पर एक विसल आने देंगे और लो फ्लेम पर तीन से चार विसल आने देंगे। तो यहाँ पर हम चने को बहुत अच्छी तरह से गला लेंगे क्योंकि आगे हम चने को थोड़ा सा मैश भी करेंगे तो चने बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाने चाहिए। तो जब प्रेशर अपने आप रिलीज़ हो जाए इसके बाद हम इसका लिड ओपन करेंगे और चाय पत्ती का जो बैग है उसे हम डिस्कार्ड कर देंगे। अब आप देख सकते हैं हमारे chole बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मुलायम है। तो इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर मसाला रेडी करेंगे। अब यहाँ पर हमने एक लिया है भगोना और इसमें ऐड करेंगे हम चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड कर देंगे हम दो बड़े साइज़ के प्याज, जिसे हमने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। इसे हम भूनेंगे अच्छी तरह से जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा पिंक ना हो जाए। इसे हमें बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। अब इसमें शामिल करेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबलस्पून और इसे भी हम भून लेंगे जब तक इसकी रॉ स्मेल चली ना जाए। अच्छी तरह से भून लेने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम तीन से चार हरी मिर्चें। तो हरी मिर्चें मीडियम है, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। थोड़ा सा स्टर कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम दो बड़े साइज़ के टमाटर बिल्कुल बारीक चॉप किए हुए और इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं।
अब इसके साथ ऐड करेंगे हम हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्चों का powder one teaspoon, garam masala powder one teaspoon. तो यहाँ पर मैंने किचन किंग का मसाला यूज़ किया है। छोले मसाले लेंगे डेढ़ टीस्पून, जो कि मैंने एवरेस्ट का लिया है। तो मैं आपको नाम इसलिए बता रही हूँ ताकि आपके छोले भी बिल्कुल टेस्टी बने जैसे कि मेरे बनते हैं। और इसमें ऐड करेंगे हम अनारदाना पाउडर थ्री फोर टीस्पून। इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे और इसके साथ ऐड कर देंगे हम। अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी जिसमें हमने छोले बॉईल किए थे। तो छोले का जो पानी है उसे हम फेंकेंगे नहीं, उसे हम यूज़ करेंगे। अब इसे हम ढक देंगे और दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे, जिससे कि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे और मसाले हमारे अच्छी तरह पक जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मसाले अच्छी तरह से भून लिए हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे हम छोले और उसके साथ जो भी पानी है। तो पानी का जो काला रंग है इसी से छोले भी काले होंगे। अभी इसमें मैंने नमक शामिल नहीं किया है। नमक मैं बाद में इसे टेस्ट करके ऐड कर दूंगी, क्योंकि ऑलरेडी हमने छोले में नमक ऐड किया है। तो आप देख सकते हैं कि छोले को अब यहाँ पर मैश करना है। तो आप चम्मच की हेल्प से या किसी पोटैटो मैशर की हेल्प से आप छोलों को थोड़ा सा मैश कर लीजिए। इससे हमारी Gravy है वो भी ठीक होगी और इसका जो टेक्सचर है बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसमें ऐड करेंगे हम थ्री फोर्थ ग्लास पानी, क्योंकि अभी हम इसे और पकाएंगे तो तब तक इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी परफेक्ट हो जाएगी। इसे हम ढककर 10 से 12 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। 10 से 12 मिनट हो गए हैं और अब इसे हम स्टर कर लेते हैं और इसकी जो कंसिस्टेंसी है, इसकी Gravy है बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद थोड़ी सी और थिक हो जाएगी। अब इसमें ऐड करेंगे हम कसूरी मेथी टू टीस्पून, ताज़ा कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब इसे हम ढककर दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। तब तक इसका हम तड़का बना लेते हैं। तो यहाँ पर स्पेशल तड़का बनाने के लिए हमने लिया है देसी घी फोर से फाइव टेबल स्पून। यहाँ पर देसी घी का ही आप यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें ऐड करेंगे हम थ्री फोर्थ चम्मच अजवाइन। जैसे ही अजवाइन का थोड़ा सा फ्लेवर एक्टिवेट हो जाएगा, इसमें ऐड करेंगे हम चार हरी मिर्चें, जिसे हम बीच से स्लिट कर देंगे। इसका तड़का जितना ही सिंपल है उतना ही फ्लेवरफुल है और जब इसे छोले में ऐड करेंगे तो इसका जो एरोमा है पूरे छोले में मिक्स होकर बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा। तो आप इस तड़के को ज़रूर बनाएं और बिल्कुल इसी तरह बनाएं। तो यहाँ पर छोले हमारे बिल्कुल अभी बॉईल हो रहे हैं, इसी स्टेज पर हम तड़का भी ऐड कर देंगे। तड़का डालने के बाद इसे तुरंत हम ढक देंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और आप देख सकते हैं कि दिल्ली वाले छोले बनके बिल्कुल रेडी हैं।
बहुत ही टेस्टी है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अगली वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी दिल्ली वाले भटूरे कैसे बनते हैं। बहुत ही फूले फूले और बहुत ही नरम, और इन दोनों का कॉम्बिनेशन तो बिल्कुल ज़बरदस्त है। आप खाएंगे तो आपको दिल्ली वाले chole bhature याद आएंगे, तो आप मिस मत करिएगा, आप ज़रूर देखिएगा। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then take care and have a wonderful day.